हाय गाइस, व्हाट्स अप, कैसे हो सब लोग? मेरा नाम है ललित सिंह और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel NationFirst. तो भाई लोगों, जो मैं आज आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ वो वीडियो है अपना द चाणक्य डायलॉग हिंदी की, Major Gaurav Arya Sir की वीडियो है। तो आप जैसे आपको पता है कि मैं Major Gaurav Arya Sir की ऑलमोस्ट सारी वीडियो पे ही करता हूँ, कभी-कभी एक आधी छूट भी जाती है तो उसके लिए नहीं मैं कर पाता। तो इन्होंने जो इस, इसका मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप Major Gaurav Arya Sir को फुल सपोर्ट कीजिए जाके, बहुत प्यारे हमारे Major Gaurav Arya Sir हैं। तो इन्होंने जो अपनी इस वीडियो का टाइटल दिया हुआ है वो दिया हुआ है काफ़िर टमाटर और इमरान खान का दोगलापन, एपिसोड 87 CFTV Major Gaurav Arya। तो पहले वीडियो देखते हैं, वीडियो के हो सकता है मैं बीच में भी तबसरे करूं या फिर मैं एंड में ही करूं, तो वो आप मेरे साथ मिलके फुल वीडियो देखेंगे, आपको मजा आएगा। हो सकता है आपने देख ली हो, लेकिन आप मेरे साथ देखते हो, मेरे को बहुत मजा आता है आपके साथ, आप मेरे हिंदुस्तान भाइयों के साथ वीडियो देखने में। तो पहले हम वीडियो देखते हैं, वीडियो के एंड में या बीच में मिडल में हो सकता है कि तबसरा करें। So let's start the video.
और दुनिया के लिए नासूर Pakistan आज से नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम कुछ और है। जो सिंध में या जो बलूचिस्तान में या जो और लोग हैं, जो पाकिस्तानी स्टेट कुछ नहीं कर पा रहा, जो पाकिस्तानी सरकार है वो कुछ नहीं कर पा रही, वो हाथ पैर मार रही है। मुझे लगता भी नहीं लड़ने की हिम्मत, लड़ने की क्षमता एक मुल्क में होनी चाहिए, वो कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि लड़े। बाकी बाढ़ से आज तक कौन जीता है? भारत। आप रोज अमेरिकन को गाली दे रहे हैं और फिर आप ये रॉबिन राफेल से भी मिल रहे हैं। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं द चाणक्य डायलॉग्स हिंदी। इसके पहले कि मैं बाकी वीडियो आपको दिखाऊं, मेरी आपसे गुजारिश है, रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को Like करिए और हमारे चैनल को जरूर Subscribe करिए, हमारा मनोबल बढ़ेगा। दोस्तों, एक बड़ी अजीबोगरीब चीज हो गई Pakistan में। आप जानते हैं Pakistan में सैलाब आ रखा है, बाढ़ आ रखी है और एक तिहाई मुल्क पानी के नीचे है। तो कई लोगों ने, कई देशों ने, कई ऑर्गेनाइजेशंस ने यह बोला कि हम Pakistan की मदद करेंगे और करनी भी चाहिए। जब मैंने एक वीडियो में ये बोला था किसी पाकिस्तानी दोस्त के वीडियो में कि भारत को भी मदद करनी चाहिए, तो काफ़ी लोगों ने बोला कि नहीं साहब, नहीं, ये आतंकवाद फैलाएंगे ये सब। देखिए, आतंकवाद Pakistan आज से नहीं फैला रहा और दुनिया के लिए नासूर Pakistan आज से नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम कुछ और है। जो सिंध में या जो बलूचिस्तान में या जो और लोग हैं जो बहुत बुरे हाल में और जो भारत की ओर देख रहे हैं, जो भारत की ओर देख रहे हैं, जो बहुत परेशान है, वो 3 साल की बच्ची, वो 9 साल का लड़का जिसको पानी ले गया। मुझे लगता है कि उन लोगों को, उन बच्चों को, वो जो बुजुर्ग हैं वहां पे, उनको हमें जियोपॉलिटिक्स, विदेश नीति, इन सब चीज़ों से दूर रखना चाहिए। पूरा जो जो सफ़र कर रहे हैं लोग ना, उनको दोष हम लोग ना दें। और मैंने तो ये भी रिक्वेस्ट करा था कि जितना हो सकता है हमें मदद करनी भी चाहिए। बाद में देखिए, जो Pakistan की सरकार है, जो Pakistan की फ़ौज है, वो जैसा करेगी वैसा करेगी, उसके बारे में हम तो कुछ नहीं कर सकते। आ, Pakistan का जो डीप स्टेट है आईएसआई, वो तो अब सांप को दूध पिलाओगे तो काटेगा ही, ठीक है, लेकिन वो डीप स्टेट है, वो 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 Pakistan की फ़ौज है, Pakistan की आईएसआई है, मैं उसकी बात ही नहीं कर रहा। मैं बात कर रहा हूँ उस बच्चे की, तीन साल की बेटी है जो किसी की, जो दस साल का बेटा है, उनका क्या दोष है, उनकी क्या गलती है? तो भारत को वैसे मदद करनी चाहिए, ये मेरा मेरी पर्सनल राय है, बाकी सरकार जैसा भी ठीक समझे। लेकिन जिन लोगों ने मदद करी है।
अच्छा, <clears throat> आप लोग देखते होंगे कि मैं <clears throat> Major Gaurav Arya sir को कभी भी काटता नहीं है ना कश करता हूँ। इन बातों से मैं थोड़ा सा Major Gaurav Arya से डिफर करता हूँ। हम बड़ा सहानुभूति दिखा रहे हैं, ठीक है, हमारी बलोचों के साथ सहानुभूति है। वो Major Gaurav Arya sir ने बोला है कि वो India की तरफ देख रहे हैं। क्यों भाई? हम अगर, अगर हम यहाँ पे India में, हमारे यहाँ पे बाढ़ आ जाए, क्या हम अमेरिका की तरफ देखेंगे? हाँ, क्या हम तुर्कियों की तरफ देखेंगे? हम, हम अपनी गवर्नमेंट की तरफ देखेंगे। तो मेरी तो ये है कि ये अपनी गवर्नमेंट की तरफ देखे ना। अभी तो बलोचिस्तान Pakistan में है ना, सिंध तो Pakistan में है ना, तो हम कैसे एज्यूम कर लें कि वो हमारी तरफ देख रहे हैं? भाई हमें, हमें क्या लेना देना। रेवोल्यूशन कैसे आता है? आप हिस्ट्री उठा के देखें तो रेवोल्यूशन हमेशा ऊपर से नहीं आता, रेवोल्यूशन हमेशा गरीबी से, गरीब बंदे तबके से आता है। जब वो तड़पेंगे ना, जब वो देखेंगे कि हमारी गवर्नमेंट हेल्प नहीं कर रही, तो वो खुद झंडे उठा के इनके खिलाफ बोलेंगे, तब Pakistan टूटेगा। ये एक टैक्ट है। अब हम कह रहे हैं हम सिर्फ उनका क्या कसूर है, भाई अजमल कसाब का भी कोई कसूर नहीं था। मान लो फिर अजमल कसाब ने हमारे बंदे मारे, उसका क्या कसूर था? वो तो डीप स्टेट का कसूर था, वो तो उसका कसूर था। गोली किसने चलाई, ठीक है, दिमाग किस वॉश किया उसका, उसने क्यों होने दिया। मैं इससे डिफर करता हूं, इसलिए मैंने बीच में बोला, शायद मेरे को और भी बोलना पड़ेगा क्योंकि Major Gaurav Arya sir लगता है आज मैं इनके साथ इक्वेशन नहीं बना पाऊंगा, लेकिन उन्होंने बोला कि ये उनकी पर्सनल राय है, मेरी भी ये पर्सनल राय है। मेरा यही मानना है कि उन आप जितने भी आप हमारे आतंकी हमले हुए हैं वो डीप स्टेट वाले नहीं आए थे। Major Gaurav Arya sir आप खुद बोलते हो कि उनके बंदे, उनका किसी फौजी का नहीं आया, जरनैल का नहीं आया, कौन आया? गरीब आया। हमारा गरीब क्यों नहीं चले जाता हमारे एलीट पे कहने से? हमारा, हमारा फौज, हमारे क्यों नहीं मरते जाके वहां के बम क्यों नहीं फटते? तो ये सब अपने ना दिमाग में होता है। अगर हमको इनकलाब लाना है तो उनके गरीबों के अगर जुल्म हो रहा है तो हमें वो बाहर बैठ के देखना पड़ेगा, वो खुद मर, लड़ेंगे। गरीब जनता बहुत है Pakistan में, वो इकट्ठे हो जाएंगे, इनको अपने आप तोड़ेंगे, दुनिया देखेगी।
पाकिस्तानियों का ना उनके खिलाफ भी रवैया बड़ा अजीब सा है। आ, पता नहीं यार, हंसें रोएं क्या करें देख के। दुनिया आ रही है, मदद कर रही है। चाइनीज़ ने टेंट भेजे, वो टेंट चोरी करके अब बाजार में वो टेंट बिक रहे हैं। चलिए कोई बात नहीं, एड का जो सामान है वो लोग लेके भाग गए, ठीक है। कोविड वैक्सीन का जो मामला था उसके लिए फंड्स आए थे, वो लेकर भाग गए, ठीक है, चलो कोई बात नहीं, जो हुआ सो हुआ। ये मुझे बात समझ में नहीं आ रही है, ईरान से ना टमाटर आए थे, ईरान से टमाटर आए। अच्छा हुआ क्या कि जब बोला कि ईरान से टमाटर, क्योंकि Pakistan में बिक रहे हैं करीब आ, आप लगा लीजिए तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपये किलो टमाटर, बहुत ज़्यादा महंगे हो रहे हैं। और जाहिर सी बात है आम आदमी बहुत परेशान है। सिर्फ टमाटर की बात नहीं, प्याज, सब्जियां, गेहूं, ये बहुत ज़्यादा दाम इसके बढ़ गए हैं और आम आदमी की हद से बिल्कुल पार हो गए हैं। पाकिस्तानी स्टेट कुछ नहीं कर पा रहा, जो पाकिस्तानी सरकार है वो कुछ नहीं कर पा रही, वो हाथ पैर मार रही है। मुझे लगता भी नहीं इनका कोई इंटेंट है ऐसा कोई मदद करने का, क्योंकि जिस तरीके से, जिस गर्मजोशी से कोई भी मुल्क निकलता है अपने मुल्क वालों की हेल्प करने के लिए, मदद करने के लिए, वो वो जो गर्मी होती है ना एक, कि नहीं साहब ये हमारे बच्चे हैं, हमारे भाई हैं, हमें इनकी मदद करनी है, वो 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 जोश नहीं दिखा मुझे। वो ठीक है अपने ट्विटर पे दाग रहे हैं लोग बयान, क्या शहबाज शरीफ क्या इमरान खान सब एक ही जैसे हैं ये, तो वो बात नहीं। खैर ईरान ने टमाटर भेजे, तो अब क्या हुआ कि जो वहाँ पे बलूचिस्तान में कुछ जो फार्मर्स की एसोसिएशन थी या होलसेलर की एसोसिएशन थी, कोई भी कह लीजिए, जो मंडी वाले लोग थे, उन लोगों ने प्रोटेस्ट करा और उनका प्रोटेस्ट एक एक किस्म से जेन्यून भी था, सच भी था। उन्होंने बोला साहब देखिए हमने खुद सब्जियां उगा रखी हैं, अब आप ईरान से मंगवाएंगे इतने थोक के हिसाब से तो होगा क्या, इससे होगा कि हमारे सब्जियों के दाम गिर जाएंगे, फिर हम लोग कहाँ जाएंगे। आप कह रहे हैं मुल्क में कमी है, हम उगा तो रहे हैं टमाटर, हम लीजिए हमसे, हम तो पाकिस्तानी, हमसे लीजिए।
चलिए मैं थोड़ा सा फिर बात भूल जाऊंगा। Major Gaurav Arya Sir एक तरफ कह रहे हैं कि टेंट बेच रहे हैं, एड बेच रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है। तो Major Gaurav Arya Sir मेरे को एक बात बताओ, India एड भेजेगा जो आप बोल रहे हो कि वो हमारी तरफ देख रहे हैं, क्या वो नहीं बेचेंगे? हम क्या एक एक बलूचिस्तान बलूची भाई के हाथ में देके एड पकड़ाएंगे कि ये पकड़? क्या वो, क्या वो एड हम एक एक उस लोकल बंदे के हाथ में पकड़ाएंगे? वो भी बिकेगी। वो देख रहे हैं, नो डाउट हमें बहुत दुख है कि उनको, उनको उनकी कंट्री नहीं संभाल रही, लेकिन उसमें अब हम क्या कर सकते हैं? उसमें हम कुछ नहीं कर सकते। तो आप जिस बात को पहले बोल रहे थे, आप उसी बात को आपने ये बोल दिया कि, अ, उनके टमाटर भी, अ, ये आपने सच ही बोला है कि वो उनके, अ, सारे के एड के पैसे, ओ यार ये तो सारा कुछ खा जाते हैं, अब किसको भेजोगे? गवर्नमेंट को भेजोगे ना, गवर्नमेंट को भेजोगे एड, वो नहीं जाएगी, वो भेज देंगे। इसका कोई इलाज नहीं है।
अब टाइम है, हमें थोड़ा सा पीछे हटना पड़ेगा, तकलीफ होगी। आज़ादी लेने के लिए बहुत कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं, बहुत ज़्यादा हमने भी शहीदियाँ दी हैं, हमने भी बहुत कुर्बानियाँ दी हैं, तकलीफ़ें सही हैं। तो अब बलूचिस्तान को ये तकलीफ़ों से गुजरना पड़ेगा, तभी वो जागेंगे, तभी इसका रेवोल्यूशन लाएंगे, तभी Pakistan टूटेगा, तभी वो होगा, बलूचिस्तान अलग होगा, सिंध अलग होगा। अगर मदद करते रहोगे वो खाते रहेंगे। कभी देखा आपने कि आप आ, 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 कभी हमने देखा नहीं है कि एक आप उस गवर्नमेंट को हम धक्के मारते रहें, उनको गालियां निकालते रहें, उनका काम रोकते रहें, तो वो अलग होने दे देगी? वो तो पावरफुल बनती जाएगी। वो पावरफुल पावरफुल अदारा होता है, वो नहीं उठने देगा उनको। आज हमने एड दे दी तो बलूची बलूची भाई भी सोचेंगे चलो ठीक है यार, आगे एड आराम से बैठते हैं, क्या लाना है रेवोल्यूशन। तो उनको आधी बजादी जो मिलेगी दस परसेंट, बीस परसेंट, अस्सी परसेंट ये खा के बैठ जाएंगे। ये ऐसे नहीं होते रेवोल्यूशन। रेवोल्यूशन गरीबी से आता है, मैं बार बार बोलता हूँ, नीचे तबके का रेवोल्यूशन आता है। अब ये रेवोल्यूशन आने का टाइम हो गया, कोई अगर हेल्प ना पहुंचे, ये जो चार चार करोड़ की बातें कर रहे हैं ना लोग, बेघर हुए हैं, ये सड़कों के उतर के गले में उतार देंगे फौजियों के। और ये फौजी जहाँ जो सरकार है Pakistan की, ये कुछ नहीं कर पाएगी, क्योंकि ह्यूमन राइट्स वाले आ जाएंगे, अमेरिका बैठा हुआ, सारी पूरी दुनिया देखेगी कि ये जुल्म कर रहे हैं इन गरीबों पे जिनके घर उजड़ गए हैं। अब ये तो मौका है, यही मौका गंवाने पे फिर तुल रहे हो। बाकी आपकी सोच है भाई, मैं आपकी दिल से यहाँ से Major Gaurav Arya Sir आपकी रिस्पेक्ट करता हूँ, आपको कभी नहीं काटता, लेकिन आज मेरे को थोड़ा सा लग रहा है कि बोलना चाहिए। चलिए आपकी और बातें सुनते हैं।
तो वो मना कर दिया सरकार ने, बाहर से मंगवा लिया टमाटर, क्योंकि हो सकता है कि कहीं और भी भेजने हो। Pakistan में कई जगह ये फ्लड की प्रॉब्लम है, जैसा मैंने आपको बताया, एक तिहाई मुल्क पानी के नीचे। अब ईरान से टमाटर आ गए। मैं चाहता हूं आप ये वीडियो देखें, उसके बाद मैं आपको बाकी चीजें दिखाऊंगा। तो अब क्या हुआ, ईरान जो है वो शिया मुल्क है और Pakistan जो है वो बहुत उसकी तादाद सुन्नियों की है, और शिया सुन्नियों के बीच में खटपट तो आज से नहीं चौदह सौ साल से चल रही है, कोई नई बात नहीं है। तो किसी ने बोल दिया साहब क्योंकि ये टमाटर ईरान से आए हैं जो कि शिया मुल्क है, टमाटर भी शिया है, ठीक है, ये जो टमाटर है वो टमाटर भी शिया है। तो बोला कि नहीं साहब आलू सुन्नी है, टमाटर पता नहीं क्या स्टोरी थी इनकी, इन्होंने टमाटर जमीन पे फेंके और टमाटर को बर्बाद करना शुरू कर दिया, मानिए कि काफिरों को मार रहे हैं।
इन्होंने टमाटर बर्बाद कर दिए, कितने टन टमाटर जो किसी गरीब के काम आ सकते थे, इन्होंने ये काम कर दिया, टमाटर वमाटर साहब इन्होंने सब रफा दफा करे। तो ये एक माइंडसेट है, ठीक है, ये एक जहनियत है। दूसरे की तरफ इतनी नफरत, इतनी नफरत। अच्छा, मुझे एक बात समझ में नहीं आती, वो जो लोग हैं जिन्होंने टमाटर बर्बाद करे, वो जो कोई और बेचारा बच्चा खा लेता, जो भूखा बच्चा है उसको कुछ मिल जाता खाने के लिए, आपने टमाटर बर्बाद कर दिए। आप एक बात बताइए, अमेरिका एड दे रहा है, वो पैसे क्यों ले लिए फिर? वो तो काफिर हैं। और चाइनीज, चाइनीज तो किसी भगवान को मानते ही नहीं, चाइनीज तो किसी को भी नहीं मानते, वो तो माओ त्से तुंग को मानते हैं, उसके अलावा किसी को मानते नहीं है। चाइनीज के टेंट
अभी एक बात और Major Gaurav Sir, ये आ-, आर्य सर की मैं, मेरे को नहीं पसंद है लगी ठीक। एक तरफ तो कह रहे हैं कि India को एड भेजनी चाहिए, पहले तो सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो ईरान के जो टमाटर फेंक दिए किसी, आप बोल रहे हो कि गरीब में मुंह में चले जाते हैं, आप क्या सोचते हो कि हम उनको एड दे के वो किसी गरीब के मुंह में चले जाएगी? वही मैं बात कर रहा था ना अभी आपसे एक मिनट पहले, मैंने वही बोला है। तो Major Gaurav Arya Sir, आज आप पता नहीं क्या हो गया आपको, अ, इतना दिल नहीं पिघलना चाहिए, ठीक है। Pakistan के जो गरीब है वो Pakistan के ही हैं, वो India के नहीं हैं। जो वहाँ पे टमाटर फेंकते हुए आपने वीडियो दिखाई है ना, उस वीडियो में वो गरीब ही हैं, वो कोई प-, अ, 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 अमीर ज़्यादा नहीं थे, टाइकून नहीं है वहाँ पे, वो गरीब बंदे ही हैं। आप, मैंने, आपने वीडियो दिखाई है, उसमें क्या है, वो रे-, साले रेडी पे जा रहे हैं, ऑटो पे, ऑटो पे पीछे टमाटर फेंकते जा रहे हैं, वो कौन लोग हैं? गरीब ही हैं वो भी, वो कोई आ, आ, लैंड क्रूजर में बैठ के टमाटर नहीं फेंक रहे थे। तो आप खुद ही बोल रहे हो कि देखो मानसिकता कैसी है, वो काफिर बोल रहे हो। अभी आपने बोल दिया कि अमेरिका से एड ले रहे हो, क्यों ले रहे हो भाई? फिर हम, हम क्यों चल रहे हैं एड देने के लिए? हमें क्या पड़ी हुई है कि गवर्नमेंट को हेल्प करनी चाहिए? क्यों कहें हम गवर्नमेंट को हेल्प करनी चाहिए? मैं एक रुपया नहीं देना चाहिए।
टेंट्स में क्यों नहीं आग लगा दी? उसमें तो बड़ा बिजनेस कर रहे हैं आप लोग बेच बेच के उसको मार्केट में।
आप ही बोल रहे हो, अभी देख लो।
तो लोग, मैं ज-, जैसे मैंने बोला ना कि India को मदद करनी चाहिए, लेकिन मैं एक और बात कहना चाहता हूं आपको कि यार मदद भी करेंगे। कल India ने सब्जियां भेजी, बोला साहब ये हिंदू सब, ये, ये जो मूली है ये हिंदू है, ये जो गोभी है ये काफिर है, काटो गोभी को, खाने के लिए नहीं, मतलब गर्दन काटो गोभी की टाइप्स।
<laughs> ये क्या Major Gaurav Sir, पहले स्टार्टिंग में कुछ बोल रहे थे एड India को देनी चाहिए, अब बोल रहे हो कि वो, अब वो कहेंगे कि गो-, वो, वो तो कहेंगे ही। आप तो इतने समझदार हो, इतने टॉप क्लास हो, मेरे, मेरे सबसे ज्यादा टॉप पे ऊपर के पायदान पे आप बैठते हो मेरी सोच के। अब आप गेम घुमा रहे हो, थोड़ा सा ध्यान रखो गौरव आर्य सर, प्लीज रिक्वेस्ट है, थोड़ा ध्यान रखो। अभी आप उल्टा बोल रहे हो, आपको पता भी है, आप अपनी बात को पीछे वाली को काट के, ये दिमाग में हम क्यों नहीं सोच लेते कि यार वो हमें नहीं पसंद करते, हमें क्या साला उनके पीछे पड़ी है। मुंह पे तो उन्होंने बोल दिया कि हमें एड India की नहीं चाहिए, फिर भी लगे हुए हैं India को मदद करनी चाहिए। गवर्नमेंट को खुद बोल रहे हैं, फिर गवर्नमेंट को खुद ही क्रिटिसाइज करेंगे।
मैं तो एक ही स्टैंड करता हूँ, एक रुपया नहीं देना चाहिए इनको। हाँ, अगर उसके ग्री इतनी अप्रोच है आप लोगों के पास, India के इतनी कुव्वत है, खुद यहाँ से लोकल बंदा जाए और एक एक हाथ में गेहूं दे, एक एक हाथ में, एक एक हाथ में चीज पकड़ाए बलोचियों के, सिर्फ उनको ऐसे ऐसे पकड़ाए जाके, फिर तो देखेंगे।
कुछ भी हो सकता है। मैं तो बड़ा शौक था जब ये काम हुआ। खैर, हम चाहते हैं जल्दी से जल्दी ये जो पानी है वो कम हो, क्योंकि Pakistan की प्रॉब्लम्स अभी शुरू हुई हैं बाढ़ से, ये ख़त्म नहीं हुई प्रॉब्लम। जब बाढ़ का पानी नीचे जाएगा तब असली में प्रॉब्लम शुरू होंगी, तब पता लगेगा साहब कितना इंफ्रास्ट्रक्चर इनका डूब गया है, कितना ख़त्म हो चुका है, कितना बर्बाद हो चुका है। और शुरू शुरू में वो कह रहे थे दस अरब, मैंने डे वन से बोला था, मतलब दस अरब का खेल है ही नहीं। अब वो लोग कह रहे हैं नहीं साहब तीस पैंतीस चालीस अरब, ये चालीस अरब का भी खेल नहीं है, ये कम से कम सौ अरब का खेल है। Pakistan को सौ अरब डॉलर चाहिए दोबारा अपने, और सौ अरब ये इसमें लग जाएंगे दस पंद्रह बीस साल बनाने बनाने में, क्योंकि आप समझ लीजिए कि एक तिहाई मुल्क जब पानी के नीचे आ गया तो समझ लीजिए क्या होगा, कब उनकी फसलें आएंगी, ये भी एक बात है ना, कब उनकी फसलें आएंगी, कब दोबारा क्रॉप्स उगेंगे। In a country that is 65 to 70% agrarian, the economy is agrarian, वो वो आ, किसान हैं वो वहाँ पे पैंसठ सत्तर प्रतिशत। आपने किसान से दो सीजन तो निकाल दिया आपने किसान के। उसको देखिए, किसान का जब तक खेत में कुछ ना कुछ उगता रहता है, चाहे वो गेहूं हो, चाहे चावल हो, चाहे सब्जी हो, चाहे कुछ भी हो, कुछ भी हो, कैश क्रॉप्स हो उसके, तब तक वो अपने परिवार का पेट पालता है। अभी तो पानी गया नहीं है, अभी पानी जाएगा, उसके पता नीचे क्या मिलेगा, उसके बाद उसका क्या हाल होंगे पानी के, क्या पूरा टॉप सॉइल तो गायब नहीं हो गया उसका, वो बेचारा क्या उगाएगा, क्या खाएगा, कब करेगा। तो ये एक बहुत लंबा, बहुत दर्दनाक एक स्टोरी है। लोगों ने ये भी बोला है कि साहब ये Pakistan में ना ये ये तो मामला Pakistan ने तो एमिशंस करे नहीं और ये तो विदेशी मुल्कों ने करे हैं, और Pakistan तो वन परसेंट भी एमिशन नहीं करता, और क्लाइमेट चेंज Pakistan को मार पड़ गई। ये बात सच है। Pakistan, क्योंकि Pakistan डेवलप्ड कंट्री नहीं है इतना ज़्यादा, इतनी इंडस्ट्रीज नहीं है, तो पोल्यूशन क्या ही करेगा वो। लेकिन बात यह भी है कि पिचहत्तर साल में बिल्कुल भी क्या इन लोगों ने कुछ नहीं बनाया। पिचहत्तर साल में किस तरीके से बाढ़ से काबू करें। देखिए, बाढ़ प्राकृतिक आपदा जो होती है उससे कौन क्या आप और मैं थोड़ा ना काबू कर लेंगे। India या इवन अमेरिका या चाइना सब फेल हो जाते हैं इसके आगे। तो वो बात नहीं है कि Pakistan क्यों फेल हो गया, क्योंकि कई बार हमने ऐसा देखा है, भारत में भी ऐसा होता है कि अर्थक्वेक आ गई, बाढ़ आ गई, अब हजारों किलोमीटर पानी के अंडर आ गए, सरकार क्या कर लेगी। मुझे Pakistan को देख के सिर्फ ये दुख हुआ कि सरकार कोशिश भी नहीं कर रही। वो, वो जो एक जज्बा होता है ना लड़ने का, आप हार जाइए कोई बात नहीं, आप हार जाइए कोई बात नहीं, उसके बाद आपके ऊपर चढ़ाई हो जाए कोई बात नहीं, लेकिन वो जज्बा नहीं है। आज आज सारागढ़ी डे है। आज you know 1897 में इक्कीस वो जो सिख सिपाही थे जो दस हज़ार पठानों से लड़े थे, आपने फिल्म केसरी देखी होगी ना, आज आज वो सारागढ़ी डे है, बारह सितंबर। तो उन लोगों को तो पता था ना, वो सिखों को, कि दस हज़ार से हम इक्कीस कैसे जीत सकते हैं। उनको तो पता था ना कि हम मर जाएंगे यहाँ पे, हम शहीद हो जाएंगे, हम नहीं जा पाएंगे, लेकिन लड़े ना इज्जत के लिए, लड़े ना किसी चीज़ के लिए। सारागढ़ी डे के दिन मैं ये बताना चाहता हूँ पाकिस्तानी गवर्नमेंट को कि देखिए, आप जीतिए हारिए वो बात की बात है, आप लड़िए तो कम से कम, आप लड़के खुश नहीं हैं। आपकी कौम को तो ये दिखे, देखिए अमेरिका जो हेल्प करेगा वो करेगा, दूसरे मुल्क करेंगे, जो मुस्लिम कंट्रीज हैं वो करेंगे, वो तो करेंगे, वो ठीक है, लेकिन आप क्या कर रहे हैं? आपने पिचहत्तर साल से, और सारे इसमें इमरान खान भी दोषी है, इसमें शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, ज़ियाउल हक, परवेज़ मुशर्रफ, जो भी पिछले अगले थे, सबने ज़्यादा कुछ इस पर काम वाम करा नहीं उन्होंने। कम से कम लड़ने की हिम्मत, लड़ने की क्षमता एक मुल्क में होनी चाहिए, वो कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि लड़े। बाकी बाढ़ से आज तक कौन जीता है? भारत थोड़ा ना जीत गया बाढ़ से, या अमेरिका थोड़ा ना जीत गया बाढ़ से। बाढ़ से तो कोई नहीं जीतेगा, सैलाब आएगा, सब निपट जाएंगे एक साथ।
एक बात बताऊं, अभी तक मैंने पूरी वीडियो देखी नहीं है, आप लोगों ने मेरे साथ ही देख रहे हो। आज मैं थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड अपने आप को फील कर रहा हूँ कि Major Gaurav Arya, Arya Sir ऐसे बात कर रहे हैं जैसे ये Pakistan का भला चाह रहे हों। ये जो बातें हैं ये और तरीके से भी कह सकती कि Pakistan ये करता नहीं है, ये नहीं करता। इनको दुख, इन्होंने ये बोला कि मेरे को दुख हो रहा है कि उनको लड़ना चाहिए, उनको ऐसा करना चाहिए। भाई क्यों, हमें कहा काहे का दुख? Major Gaurav Arya Sir please, हमें काहे का दुख होना चाहिए? मरता है तो मरे, आज मरे, क्यों हम, हाँ आप ऐसे कर रहे हो जैसे जैसे हम India को, अपना मुल्क है हमारा, हम उसको सलाह दे रहे हैं कि यार हम लड़ नहीं रहे, हमें बाहर से लड़ना। आप ऐसा शो कर रहे हो Pakistan को कि यार Pakistan हमें लड़ना चाहिए, आपको लड़ना चाहिए। यार आप इसको तो उल्टा भी बोल सकते थे ना कि Pakistan की, Pakistan को अपना करना चाहिए, मेरे, हमारे को क्या, क्या है, मरता है मरे, लेकिन Pakistan को ऐसी चीजें, ले, मेरे को पता नहीं आज और सी फील आ रही है Major Gaurav Arya Sir आज आपसे, रियली रियली मेरे को और सी फील आ रही है कि आप भी ऐसी बातें कर सकते हो, आप भी इतने सॉफ्ट हो सकते हो कि पोरकियों के लिए इतने सॉफ्ट, और उनको सलाह दे रहे हो, आप उनको समझा रहे हो। हाँ, आप, आपके, आपके दिल में ऐसा लग रहा है तरले मिन्नतें कर रहे हो कि आप लड़ो, फाइट करो भाई। मैं तो, हमें तो ये चाहिए कि वो फाइट ना करें, फाइट नहीं करेंगे मरेंगे, अच्छा है हमारे लिए तो बहुत बढ़िया है। ये गरीबी गरीबी ये, ये, ये जो यार हमारे गरीबों को छोड़ते हैं वो, वो रेल पे, रेलवे पे जो मरे थे, जो हमारे इन्होंने आत-, मारे, जो इनोसेंट लोग मरते हैं, जहाँ इन्होंने आतंकवादी हमले किए, उनका, उनका क्या कसूर था? वो कभी मैं ये समझ नहीं पा रहा हूँ। वो गरीब नहीं था, वो बेचारा नहीं था, Major Gaurav Arya sir, really मैं आज शॉक्ड हूँ आपको ये वीडियो देख के आपकी, रियली रियली शॉक्ड।
लेकिन हम लड़ें भी ना, ये बात समझ में नहीं आती। दूसरी दोस्तों, India की खबर है, गुलाम नबी आज़ाद साहब जो कांग्रेस के लीडर थे वो अपनी नई पार्टी फ्लोट कर रहे हैं। और मैं आपको न्यूज़ क्यों बता रहा हूँ, ये ये क्यों बता रहा हूँ, उन्होंने एक बड़ा अहम स्टेटमेंट दिया। उन्होंने बोला है कि ये जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं कश्मीर में, उनका इशारा है अब्दुल्लाज की तरफ है और नेशनल कॉन्फ्रेंस और ये महबूबा मुफ्ती उनकी तरफ है। उन्होंने ये बोला है कि यार ये झूठ बोल रहे हैं, तीन सौ सत्तर पैंतीस से वापस आ जाएगा। उन्होंने खुल के बोला रैली में, यार ऐसा हो ही नहीं सकता, ये ये झूठ बोल रहे हैं आपसे। यानी कि स्टेट लेवल पे आप चुनाव लड़ेंगे और जो सेंटर की पार्लियामेंट ने, यानी India की पार्लियामेंट ले ली, सेंटर की क्या, भारत की पार्लियामेंट ने जो एक लॉ बनाया है या एक लॉ को ख़त्म करा है, आप उसको कश्मीर से बैठे बैठे तख्ता पलट कर देंगे। उन्होंने साफ बोला तुम झूठ बोल रहे हो और तुम्हें लोगों को झूठ नहीं बोलना चाहिए। उन्होंने साफ बोला तीन सौ सत्तर पैंतीस से वापस नहीं आने वाला। और यही मैं, जो Pakistan में लोग बैठे हैं ना, लड़ाई वो लड़ो जिसमें थोड़ी सी उम्मीद हो, हो कि कम से कम जीतोगे नहीं तो you will put up a fight. Pakistan ने भी भारत के साथ अपने रिश्ते खत्म कर लिए। इमरान खान ने सोचा नहीं, इमोशनल आदमी है, उसने बोला कि नहीं मैं करूंगा यार, मैं अब सॉर्ट आउट कर दूंगा India को, ट्रेड बंद। अच्छा, India को क्या फ़र्क पड़ा उससे, क्या फ़र्क पड़ गया India को? आपने भारत से तिजारत बंद कर दी तो किसके लिए बंद करी? कश्मीर के चक्कर में ना, ये तीन सौ सत्तर पैंतीस के चक्कर में। फिर क्या हो गया? 99% पाकिस्तानियों को ये नहीं पता होगा कि तीन सौ सत्तर पैंतीस है क्या ये, उनको पता ही नहीं होगा। बट भारत के खिलाफ नफरत इतनी है कि लॉजिक का कोई लेना देना नहीं है। जैसे वही चीज़ कर रहे हैं ये लोग, जैसे ईरानी टमाटर ना, शिया टमाटर पैर के नीचे कुचल दो इसको, क्योंकि टमाटर भी शिया है। यही मानसिकता है, यही जहनीत है जिससे कि Pakistan का बेड़ा गर्क हो रखा है। इमरान खान पहले गाना गाता था, जब तक तीन सौ सत्तर पैंतीस से वापस नहीं होगा तब तक हम भारत से बात नहीं करेंगे इंशाअल्लाह। वही शहबाज शरीफ ने गाना शुरू कर दिया, India की लॉटरी लग गई, क्योंकि ये जब भी India से बात करते थे कश्मीर की बात करते थे। अब तीन साल से कश्मीर के बारे में बात तो ही नहीं। और जब ये आगे चल के बात अगर शुरू करते हैं, दो तीन चार पाँच साल जब भी शुरू करते हैं ये बात, तो इनको फिर 2019 से शुरू करनी पड़ेगी, 2019 से, क्योंकि 2025 से आप बात नहीं शुरू कर सकते, क्योंकि जहां पे छोड़ा था वहीं से पकड़ना पड़ेगा। इनको ये नहीं समझ में आ रहा कि कश्मीर को लेके Pakistan ने अपना इतना बुरा हाल कर दिया है कि और ये सबकी एक मजबूरी बन गई है एक्चुअली दोस्तों, Pakistan में ना सबकी मजबूरी बन गई। क्या करें, पब्लिक को क्या समझाएं? इनको पता है कि कश्मीर इनके हाथ से गया, इनको पता है कि इनका अवैध कब्जा है, जो इनका उस साइड वाला कब्जे का कश्मीर है जिसको हम लोग Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर बोलते हैं, आप लोग जानते हैं पीओके है जो, इनको पता है इनका पीओके पे अवैध कब्जा है, लेकिन क्या करें, मजबूरी है। पिचहत्तर साल से जो झूठ बोला है अपनी कौम को, अचानक एक दिन कैसे बोल दें कि बॉस हमने झूठ बोला है। सड़क पर चलता आदमी खा जाएगा इनको। सड़क चलता आदमी Pakistan में जो रेहड़ी लगाता है, फल बेचता है, जो मजदूरी करता है, इनको खा जाएगा, क्योंकि उसको ये बोल रखा है इन लोगों ने, पाकिस्तानी फौज ने, आईएसआई ने, पाकिस्तानी सरकार ने उसको ये बोल रखा है कि बेटा जो तेरा बच्चा है ना, वो जब दिन की दो वक्त की रोटी खाता था वो सिर्फ एक वक्त की रोटी खाएगा, लेकिन जिहाद होगा कश्मीर में। तो उसने भी वो भी जिहाद का गाजर खिला दिया उसको, वो भी फिट हो गया। उसने बोला हाँ जी हाँ जी जिहाद करेगा, जिहाद करेगा मेरा बेटा। जिहाद किसने करा कश्मीर में? गरीब के बेटे ने करा। भाई किसी पाकिस्तानी जर्नैल का बेटा थोड़ा ना आया था हथियार पकड़ के कश्मीर में, आज तक नहीं आया, वो नहीं आया। लेकिन भारत क्या कर रहा है? भारत ने ताल्लुकात जो शुरू वाले थे जब Pakistan ने खत्म करे, भारत ने बोला ठीक है तुम्हारी मर्जी। भारत ने डिप्लोमेटिक प्रेशर डाला और डिप्लोमेटिक प्रेशर डालने के बाद Pakistan की लगाई चाबी। आज की तारीख में Pakistan एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट में, लोग कहते हैं साहब अक्टूबर में हो सकता है हम ग्रे लिस्ट से बाहर आ जाएं, कई पाकिस्तानियों का मानना है। मैं कह रहा हूं हो सकता है अभी जाओ, I don't know, मुझे नहीं पता कि आप लोग ग्रे लिस्ट से बाहर आओगे कि नहीं आओगे, लेकिन उससे फायदा क्या होगा? देखिए कोई ना कोई मुसीबत तो रहेगी। आप खुशियां मना रहे हैं ग्रे लिस्ट, अचानक बाढ़ आ गई। ये जो बाढ़ है ये दस साल का प्रोजेक्ट है आपका, दस साल का प्रोजेक्ट है। इसके लिए आपको टैक्स भी बढ़ाने पड़ेंगे, इससे आपको इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स भी होंगी। कई ऐसे Pakistan के एरिया होंगे जहां पे आप पहुंच नहीं पाएंगे क्योंकि सड़कें ही नहीं है वहां पे, आप पहुंच नहीं पाएंगे वहां पे लोगों को राशन पहुंचाना। ये दस साल का प्रोजेक्ट है कम से कम, कम से कम मैं कह रहा हूं पंद्रह बीस साल भी लग सकते हैं, मिनिमम टेन ईयर्स का प्रोजेक्ट है। बहुत बुरा हाल हो गया। चाइना Pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर कहाँ गया अभी तक? जब पानी नीचे आएगा तब पता लगेगा जी ये कॉरिडोर अब आया ऊपर, जो चाइना ने पैसे खर्च करे थे। तो ये वहां पे चल रहा है इस वक्त, बुरा हाल है। लेकिन मैं फिर कहना चाहता हूं, ये जो Pakistan ने तीन सौ सत्तर पैंतीस है, जो गुलाम नबी आज़ाद साहब ने भी अभी बताया वहां पे जो बोला, जो गुलाम नबी आज़ाद साहब ने बोला ना, वो Pakistan को भी समझना चाहिए, ये वापस नहीं आने वाला। आपको भारत के साथ तिजारत नहीं करनी है, ट्रेड नहीं करनी है, मत करिए, हमें तो कोई शौक नहीं है। Pakistan बहुत छोटी मंडी है, बहुत छोटी मंडी है और पेमेंट कैपेसिटी भी नहीं है। यहाँ पे जो दवाइयाँ भेजी थी उन तक के तो पैसे नहीं दिए। तो यहाँ के अगर बिजनेसमैन से बात करिए Pakistan के साथ ट्रेड करने वगैरह सब पता नहीं पेमेंट मिलेगी भी नहीं मिलेगी, रिस्क है, वो पैसे ही नहीं देते, सामान रख लेते हैं पैसे नहीं देते।
वो कहते हैं कौन गौरव आर्या जिससे सामान लिया था, मतलब एक नाम ले रहा हूं मैं ऐसे। तो यहां पे कई ऐसे दवाई वाले हैं जिन्होंने सरकार ने परमिशन दी थी, इंडियन गवर्नमेंट से परमिशन लेके उन्होंने Pakistan मेडिसिन भेजी हैं, उनकी अभी तक पेमेंट नहीं आई, Pakistan ने मना कर दिया कि हम देंगे ही नहीं। तो चीज़ रख लेते हैं, पैसा नहीं देते। अब किस तरीके से होगा ऐसे? तो ये दूसरी बात है। तीसरी चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा था। अब दोस्तों रॉबिन राफेल एक लेडी हैं, वो गई Pakistan और इमरान खान से मिली। रॉबिन राफेल है कौन? ये पाकिस्तानी अफेयर्स में एक्सपर्ट हैं, लॉबीस्ट हैं। ये अमेरिका की खुफिया एजेंसी सीआईए के लिए काम कर चुकी हैं। ये जाके इमरान खान से मिली और डोनाल्ड ब्लूम जो है अमेरिकन एम्बेसडर टू Pakistan, वो भी इमरान खान के टच में है। मुझे एक बात ये समझ में नहीं आ रही कि इमरान खान you know imported हुकूमत नामंजूर, अमेरिका ने मेरे खिलाफ साजिश कर दी, अमेरिका ने आ, मेरे खिलाफ गेम कर दिया, मुझे निकाल दिया क्योंकि मैंने एब्सोल्युटली not बोला था। ये इमरान खान ऐसा क्यों करता है, मुझे आज तक इसका दिमाग नहीं समझ पाया। ये जब गद्दी पे था, जब ये गद्दी पे अपनी विराजमान था, तब ये भारत को गाली देता था, अब ये भारत की तारीफ करता है। ये मोदी जी की तारीफ, डॉक्टर जयशंकर की तारीफ, ये तारीफ नहीं रुक रही इसकी। एक तो ये बात हो गई। दूसरी चीज इमरान खान की ये बात समझ में नहीं आ रही कि साहब आप जब अमेरिकन से इतनी नफरत करते हैं और हर जलसे में ये बोलते हैं कि ये इन्होंने साजिश कर, इनसे मिलते क्यों हैं? ये इल्हान उमर से भी मिले, चलो वो तो मुस्लिम थी तो इनको लगा कि ठीक है ये तो हमारी है, लेकिन है वो वहीं की कांग्रेस वुमन अमेरिका की, ये इल्हान उमर से भी मिले। इन्होंने बोला नहीं वो मुस्लिम लेडी है इसलिए हम उससे मिल रहे हैं। उससे क्या फर्क पड़ता है वो हिंदू हो मुस्लिम हो सिख हो ईसाई हो, है तो अमेरिकन। अब रोज अमेरिकन को गाली दे रहे हैं और फिर आप ये रॉबिन राफेल से भी मिल रहे हैं। पता नहीं इन्होंने या तो माफ़ी मांगी होगी, मुझे नहीं पता इमरान खान ने क्या करा, या तो चुपचाप इसने माफ़ी मांगी होगी कि बोला कि वहां पे जाके बता देना प्रेसिडेंट को कि यार मैंने सॉरी बोला है, पर ये मेरी एक पॉलिटिकल मजबूरी है, सियासी मजबूरी है कि मुझे ना तुम्हें गाली देनी है, और जब तुम्हें मैं गाली दूंगा तो तुम्हें गाली दे दे के सबको भड़काऊंगा, पूरी कौम को, पाकिस्तानियों को, तो भड़क आराम से जाते हैं, इमोशनल लोग हैं, फट से भड़काया उनको, बोला कि नहीं इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर, मैं तुम्हारे खिलाफ प्रोपागेंडा करूंगा और जिस दिन मैं प्रधानमंत्री बन गया Pakistan का फिर मैं तुम्हारी नौकरी चाकरी करूंगा जैसे पहले कर रहा था। मैं ये जानना चाहता हूं और मैं अपने पाकिस्तानी दोस्तों से, भाइयों बहनों से जो ये वीडियो देख रहे हैं, आप ज़रा लिखिए Comment सेक्शन में और मुझे समझाइए, मुझे बताइए इमरान खान गेम क्या खेल रहा है ये अमेरिका के साथ? ये अमेरिका को गाली भी देता है, फिर चुपचाप अपने घर में उनसे मिलता भी है। जो फवाद चौधरी है, फवाद चौधरी भी आ, डेविड ब्लूम से मिल रहा है, जो एम्बेसडर है वो भी अमेरिका को गाली दे रहा है। शहबाज गिल जो है, इसका जो जेल में है जिसने मार खाई थी, शहबाज गिल आ, ये अमेरिका को गाली दे रहा है, लेकिन उसके पास भी ग्रीन कार्ड है अमेरिका का, ये अमेरिकन सिटीजन ही है वो। इन सबके ताने बाने अमेरिका के साथ जुड़े हुए हैं और ये अमेरिका को आम पब्लिक के सामने गाली देते हैं और चुपचाप रात के अंधेरे में अमेरिकन से मिलते हैं। ये वीडियो देखिए जरा।
साबिक अमरीकी खातून सिफारतकार रॉबिन राफेल ने बनी गाला में इमरान खान से मुलाकात की। मुलाकात में सेनेटर शहजाद वसीम भी मौजूद थे।
मज़ीद तफसील के लिए बात करेंगे नुमाइंदा जियो न्यूज़ वकार सती से। वकार, क्या तफसील मालूम हो सकी है इस मुलाकात से मुतालिक?
देखिए, ये जो मुलाकात हुई है रॉबिन राफेल से, ये अमेरिका की साब, के साबिक जो सफारतकार भी हैं और सीआईए की तजज़ियाकार और ये लॉबिस्ट भी हैं, इनकी मुलाकात हुई है। और इस मुलाकात में सेनेटर शहजाद वसीम जो पीटीआई के अहम रहनुमा हैं, वो भी इसमें वो मौजूद थे। इसकी मजीद जो तफसीलात हैं उस वो अभी तक सामने नहीं आई हैं, लेकिन इससे पहले फवाद चौधरी ने भी Pakistan में अमरीकी सफ़ीर जो थे डोनाल्ड ब्लूम, उनसे मुलाकात की थी जो 8 सितंबर को हुई थी। और उसके बाद अब ये बताया गया है कि अब ये एक और मुलाकात, अहम मुलाकात हुई है। इस हवाले से मैंने जो पीटीआई के शहजाद वसीम और फवाद चौधरी दोनों से बात करने की कोशिश की है, लेकिन दोनों से हमारा जो है राब्ता वो नहीं हो सका है। और ये एक अहम तरीन मुलाकात आज वो दोपहर को हुई है। जी।
तो दोस्तों, ये या तो ये बहुत तगड़ा कोई गेम खेल रहा है इमरान खान, और ये अमेरिकन का ही गेम खेल रहा है, ये अमेरिकन का ही गेम खेल रहा है कि सबके सामने अमेरिकन को गाली दो, अमेरिकन को गाली दे दो, ऑब्वियस सी बात है जनता आपके सपोर्ट पर खड़ी हो जाएगी, क्योंकि Pakistan में अमेरिका के खिलाफ बहुत नफरत है, बहुत ज्यादा नफरत है अमेरिका के खिलाफ। अब क्यों है मुझे आज तक समझ में नहीं समझ नहीं आया, क्योंकि सबसे ज्यादा पैसे भी अमेरिका ने इन, इनको दे रखे हैं, इनका मुल्क अमेरिका चला रहा है, सबसे ज्यादा पैसे इन्होंने अमेरिका अमेरिका ने दे रखे हैं, जो अमेरिका ने वापस नहीं मांगे इनसे पैसे। चीन तो एक एक दमड़ी वापस ले लेता है, गुर्दा कलेजी वापस ले लेता है, अमेरिका ने पैसे भी वापस नहीं मांगे। इन्होंने पैसे अमेरिका के लिए डकार गए, पता भी नहीं लगा। अमेरिका से पैसे ले रखे हैं, अमेरिका से हथियार। अभी अमेरिका ने वो चार सौ पचास मिलियन डॉलर्स का जो मेंटेनेंस और स्पेयर पार्ट्स का एफ सिक्सटीन का देना था, वो भी अमेरिका ने इनको दिया। इनके बच्चे सारे के सारे अमेरिका में पढ़ते हैं, इनकी प्रॉपर्टियां बाहर हैं अमेरिका में, अमेरिका में, कनाडा में, वेस्ट में इनकी प्रॉपर्टीज हैं, लेकिन फिर भी गाली अमेरिका को ही देते हैं। पता नहीं जो हाथ खिलाए उसी हाथ को डसना, मुझे नहीं पता कौन सी फॉरेन पॉलिसी है, क्या है, मुझे ये बात ही समझ में नहीं आती। जो आपके लिए अच्छा कर रहा है आपको उसके लिए अच्छा करना चाहिए, लेकिन इतनी ज्यादा नफरत है। इत, इमरान खान के खुद के बच्चे बाहर हैं, दे आर इन लंदन, है ना, और लंदन अमेरिका, ये ये सब यूके अमेरिका, ये सब एक ही थाली के तो हैं चट्टे बट्टे।
कोई भी लड़ाई होती है, गल्फ वॉर हो, अफगानिस्तान हो, Iraq, everywhere they are together. इनकी तो फॉरेन पॉलिसी बिल्कुल एक जैसी है। तो ये बात मुझे समझ में नहीं आई कि इन सब के, इमरान खान की पूरी टीम के, इमरान खान का जो मोईद यूसुफ था, जो उसका नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर था when he was prime minister, वो he had an American green card, वो भी सीआईए फंडेड थिंक टैंक का मेंबर था। सीआईए फंडेड थिंक टैंक का मेंबर तुम्हारा नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है। ये रॉबिन राफेल आ रही है, ये भी सीआईए की है, ठीक है। तुम गाली देते हो अमेरिका को और फिर अमेरिका की खुफिया एजेंसी से अपने घर में चुपचाप मिलते हो। ये गेम समझने वाला है दोस्तों। तो दोस्तों आज का ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। जल्द मैं कोशिश करूंगा एक और वीडियो आपके सामने लाने के लिए। फिर से मेरी गुजारिश है, इस वीडियो को Like करिए और हमारे चैनल को Subscribe करिए, और मैं जल्द वापस आऊँगा। जय हिंद।
तो भाई लोगों यहाँ पे होगी वीडियो ख़त्म। आपने देखा होगा कि मेरा थोड़ा सा मूड ऐसा ही था, क्योंकि ऐसा नहीं था कि मैं Major Gaurav Arya Sir को डिसलाइक कर, करने लगा हूँ या कुछ है, लेकिन आज जो शुरू में हुआ पहले पंद्रह मिनट, जैसे कि मैंने अपना तबसरा पूरा आपको उसके वीडियो के बीच में मैंने रोक रोक के आपको वीडियो के बीच में बार बत-, बातें बता दी हैं। जब मैं अपने जो सोच थी वो बताई है, और Major Gaurav Arya से जिस बातों से मैं डिसएग्री किया, अ, अ, किया हूँ वो मैंने आपको स्टार्टिंग में पंद्रह बीस वीडियो के बीच में मैंने कट लगा के आपको दिख-, बता दी। बाकी Major Gaurav Arya आज, अ, इतना डिसअपॉइंट था मेरा, अ, मूड पहले था कि इतनी वीडियो देख के मैं आपको बोलूं कि, अ, Major Gaurav Arya Sir के लिंक तो मैंने दिया ही होता है कि आप जाके खुद ही पूरी वीडियो देख लो। तो मेरा जो मूड था आज पूरी वीडियो करने का नहीं था, लेकिन फिर मैंने सोचा कि नहीं, आप एग्री डिसएग्री हो सकते हो, लेकिन जिसको आप मानते हो उस, उसकी पूरी बात तो सुननी चाहिए ना। ऐसा थोड़ी होता है कि आपको एक बात पसंद नहीं है, आप कहोगे नहीं मैं नहीं आपकी वीडियो देखता, ऐसा नहीं है। अ, ऐसा भी नहीं है कि, अ, मैं Major Gaurav Arya को अब ये कहने लगूँ कि आप ऐसे हो, ये, ये नहीं। एक होती है कि मेरी राय, अभी मेरे को उस, मैंने पहली बार इतना Major Gaurav Arya Sir पे वीडियो को रिएक्ट दोबारा वापस, अ, रिवर्ट बैक किया, नहीं तो मैं करता नहीं Major Gaurav Arya Sir को, तो मैं कभी, आपको पता है मैं क्वेश्चनेबल बैठाता ही नहीं। बाकी जो कहना था वो मैंने वीडियो, आप वीडियो अगर जो पूरी देख के आए हो यहाँ तक उनको तो पता चल गया होगा, जिन्होंने नहीं मेरा रिएक्शन देखा तो बीच में आप स्टार्टिंग में पूरी वीडियो देखोगे आपको मेरा रिएक्शन मिल जाएगा। तो बाकी रही बात ये है कि, अ, जो कश्मीर पे बात की है Major Gaurav Arya Sir ने, ठीक है वो, अ, तीन सौ सत्तर पैंतीस से नहीं आएगा। जो हाफ के बाद वीडियो में Major Gaurav Arya Sir ने बोलना शुरू किया ना, वो आप चेक करो कि वो उन्होंने बिल्कुल सही ऐसा ही होना चाहिए, ऐसे ही किसी को आप बता सकते हो और हमेशा आप ऐसे ही बोलते हो। लेकिन जो हाफ से पहले वीडियो का आपने जो टेक लिया है वो ऐ-, ऐसे लग रहा था कि जो आप Pakistan, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप पाकिस्तानी हो, मैं हाँ तो अब ऐसे ही बोल रहा हूँ दिमाग से, अ, जैसे बंदा सोचे कि मैं, जैसे मैं मान लो मैं ही हूँ, मैं पाकिस्तानी हूँ और मैं Pakistan को समझा रहा हूँ, आप ऐसा फील करा रहे थे।
आप ऐसा हमदर्दी उसको शो कर रहे थे कि हाँ हाँ लुट गया, मर गया, मेरा देश गया। ऐसा फील हो रहा है कि आपको अपना देश लगना शुरू हो गया। मेरे को लगा बाकी आप, मेरे को पता है आपकी इंटेंट नहीं होगी, लेकिन आज पता नहीं आपने क्या क्या खाया क्या नहीं, क्या हो गया एकदम ही आपके दिमाग को, गॉड नोज। आज तो आप ही भी इसमें क्लियर कर सकते हो। कश्मीर का मैंने बता दिया कि जो 370 जो गुलाम नबी नवाज ने बोला है Pakistan को सुनना चाहिए, वो आप कब कब सुना है, उसने कब सुना है? 75 सालों में कुछ सुना है? ठीक है। बाकी जो इमरान खान की आप बातें कर रहे हो, ये है ही दो गुले सांप, दो मुँहे सांप है, एक हाथ, एक हाथ में इनके तलवार होती है, एक हाथ में कुछ होता है, ठीक है। नहीं बोलोगे तो गला काटने की बात करेंगे, नहीं तो मीठी मीठी बातें करके पैसे लेने की, ऐसे होती है। एक हाथ भिखारियों की तरह, एक हाथ में तलवार, भीग दी तो ठीक है, नहीं भीग दोगे तो गला काटेंगे। तो इमरान खान जो कर रहा है वो सारा गेम प्लान ही है उसका, जनता को अपने बस में करने के लिए, ठीक है। गालियां निकाल रहा है अमेरिका को, और पीछे से उसको पता है कि अमेरिका की इनकी फ़ौज के साथ उनके टाइप्स हैं, इनकी फ़ौज को वो बोलेगी इसको चुप करा गधे के बच्चे को, इमरान को, वरना मार देंगे, ठीक है, वरना इसको उड़ा दो। तो वो इसलिए अमेरिका से भी बात कर रहा है। तो ये सारा गेम प्लान, ये सारा ना खिचड़ी है जो ये है ना, दो मुँहे सांप है, दो गले बंदे हैं, अमेरिका खुद बोलता है दो गले हैं। तो ये सारी गेम प्लान के हिसाब से चल रहा है। इमरान खान एक नंबर का हरामी बंदा है, अपने लिए वो कर रहा है, वो हमें तो अच्छा ही है, जितना ये गंद डालें उतना हमारे लिए बहुत अच्छा है। बाकी आ, बहुत अच्छी बातें की हैं। इनका जो ये नीलम झेलम वाला डैम था वो चाइना ने <clears throat> कह दिया कि हमने नहीं करना करना, भागो यहाँ से, दफा हो जाओ। अब ये दूसरी कंट्री के पास भाग रहे हैं, कंपनियों के पास भाग रहे हैं कि ये इसको रिपेयर वगैरह कर दो। वो तो कहता है कि पैसे दो काम कर देंगे। तो इनका तो और बुरा हाल होना चाहिए। भाई मदद मुदद की बात यार, मेरे को रियली सच में बात बताऊँ, मेरे को मदद ये Major Gaurav सारे बोल तो रहे हैं मदद करनी चाहिए, खुद ही बोल रहे हैं कि ये ऐसे हैं ऐसे हैं। भाई मैं तो कब से बोल रहा हूँ कि दीवार कच्ची हो चुकी है, गिरने का टाइम आ गया, क्यों उसको लिता पुत्ती लगा के उसमें एड्स की बातें कर रहे हो, देनी चाहिए। अरे यार हमें बहुत ज़्यादा दुख है, सिंध के साथ भी खड़े हैं, बलूचिस्तान के भी साथ खड़े हैं, बलूची भाइयों के साथ खड़े हैं, लेकिन अब उनको थोड़ा सा पेन लेना पड़ेगा, हमें थोड़ा सा पत्थर दिल बलूचिस्तान के लिए भी करना पड़ेगा। बस यही सोच लो कि अब उनको हमें कोई, हमें तो चाहिए, तो मैं होता ना, मैं तो और लोगों को भी होता है एड्स ना दो, जो मेरी तरफ के कंट्री होते हैं इंटरनल, ठीक है, उनसे भी कहलाता था कि इनका ना दो, क्योंकि रेवोल्यूशन आएगा इससे। 4 करोड़ जनता कम नहीं होती जो खुले आसमान के नीचे रह रही है, भूखी मर रही है, वो खुद ही उठे खड़े होंगे। अगर उनको आज कुछ मिल गया, उनकी सपोर्ट कर दिए India की, आप ऐसी बातें करोगे तो वही वो वही चुप करके बैठ जाएंगे, घर बनाएंगे दोबारा, फिर वही चक्कर, वही सर्कल में घूमते रहोगे, वही दीवार को लित्ता पुत्ती करके आपने सेट कर दिया, वो और 5 साल 10 साल के लिए उनको मौजें लग जाएंगी।
पैसा आएगा तो ये ठोकेंगे। बाकी मैंने काफ़ी बातें कर ली है, वीडियो की लंबी चालीस मिनट की ऑलमोस्ट वीडियो की मेरी। I hope मेरे को आप, मेरा कोई Major Gaurav Arya Sir का ये नहीं होता, मैं उनको दिल से प्यार करता हूँ। बस थोड़ा सा आज मेरे को फील हुआ और लगा तो मैंने अपनी बातें, मेरे अपने विचार थे, मैंने अपने विचार आप लोगों के आगे रखे। I hope कि आपको मेरी वीडियो ये पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो Like करना, Subscribe करना, Share करना, Comment करना और Subscribe, अ, Subscribe करके सोल्जर बन जाओ, ताकि हम इस इंफॉर्मेशन वॉरफेयर में अपने दुश्मनों के साथ लड़ सकें। यह Major Gaurav Arya Sir को दुश्मन मत कह देना, दुश्मन मेरे और है। Major Gaurav Arya Sir तो मैंने पहले बोल चुका हूँ, मेरे टॉप वो टॉप है, सबसे ऊपर है। ये कभी कुछ बोल भी देंगे ना, ये खुद भी पैसे दे देंगे तो मैं फिर भी विरोध तो करूँगा, लेकिन नफरत नहीं करूँगा, प्यार ही करूँगा इनसे। तो मेरे दिल, मेरा दिल इनके साथ है। दिमाग कई बार ऐसा होता है कि Major Gaurav Arya Sir ने आज ऐसी बात कही। तो यहाँ तक थी वीडियो, प्लीज़ Like करना, Subscribe करना, Share करना, Comment करना। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।